नमस्कार, राज पापा दी ढाबा में आपका स्वागत है। मैं हूँ राज और आज मैं बनाने जा रहा हूँ मटर पुलाव। और मटर पुलाव बहुत ही सिंपल होता है बनाने में, बट खाने में बहुत टेस्टी होता है। अक्सर आप शादियों में जाते हैं तो ये खाने को आपको मिलता है और आप सोचते हैं कैसे बना है, पर ये बनाना इतना आसान है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो चलिए बनाते हैं मेरे साथ मटर पुलाव। पर आगे बढ़ने से पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और फर्स्ट टाइम अगर मेरे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी करना है और बेल बटन को भी दबाना बहुत जरूरी है। तो चलिए बनाते हैं मटर पुलाव।
मटर पुलाव के लिए क्या क्या चाहिए मैं आपको पहले बता देता हूँ। ये मैंने 400 400 ग्राम राइस लिया है। इसको भिगो के 20 मिनट सोक कर लिया पानी में। मैंने बिरयानी राइस लिया है, पर आपके पास जो भी राइस है वो ले सकते हैं। पर अगर बिरयानी राइस लेंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा, लंबा लंबा राइस होता है। और मैंने आधा कप मटर लिया, हरी मटर। मटर पुलाव है तो हरी मटर बहुत ज़रूरी है। दो चम्मच देसी घी लिया है, टी टेबल स्पून है, टी स्पून नहीं, टेबल स्पून, दो टेबल स्पून घी लिया है, देसी घी। केवड़ा जल ऑप्शनल है। और ये मैंने काजू लिया है, काजू को मैंने बीच से दो टुकड़े कर लिए हैं, करीब पंद्रह बीस काजू हैं, ये भी ऑप्शनल है, पर होगा तो अच्छा लगेगा। थोड़ा सा तेज पत्ता, एक तेज पत्ता लिया है, थोड़ी सी दालचीनी और करीब देखिए छोटे छोटे दालचीनी के तीन चार टुकड़े हैं और सात आठ छोटी इलायची लिया है। बस इतनी सामान लिया है और कुछ नहीं चाहिए मटर पुलाव के लिए। तो चलिए बनाते हैं मटर पुलाव। तो जिसमें भी आप राइस पकाते हो लीजिए, मैं राइस कुकर में राइस पकाता हूँ तो उसका ही मैंने बर्तन ले लिया है। तभी तो मैंने राइस गैस पे रखा है, गैस स्टोव पे। तो इसमें मैं डालूँगा घी। अगर आप कुकर में राइस बनाते हैं सीधे कुकर में डाल सकते हैं। ये घी डाल दूँगा मैं दो चम्मच पूरा। अभी इसमें घी मेल्ट हो गया मेरा। अभी इसमें मैं डालूँगा खड़े मसाले सारे। इनको हल्का सा मसालों को फ्राई कर लूँगा, जिससे मसालों की स्मेल घी में आ जाए पूरी तरह से। मसाले मेरे हल्के फ्राई हो गए। अब इसमें मैं डालूँगा राइस। तो राइस को हल्का मिक्स कर लूँगा इसमें। और कुछ नहीं करना, इसमें हरी मटर डाल दूँगा। मटर को फ्राई करने की कोई जरूरत नहीं है। काजू डाल दूँगा, इनको आपस में मिक्स कर दूँगा और थोड़ा सा नमक डालूँगा। नमक ज्यादा नहीं डालना है, क्योंकि आप पुलाव को किसी चीज के साथ खाएँगे तो उसमें ऑलरेडी नमक होगा। बस हल्का सा नमक डालना है। तो मैंने हाफ टी स्पून नमक डाला है और इसमें पानी डाल के इसको मैं पकने के लिए रख दूँगा। जितना राइस लिया था उसके दुगना पानी लूँगा बर्तन से, मेजरमेंट से। ऐसा नहीं 400 ग्राम 800 ग्राम नहीं, जितना राइस आया था उस बर्तन में उसका दुगना पानी लूँगा और इसको मैं राइस कुकर में पकने के रख देता हूँ। और थोड़ा सा मैं केवड़ा जल भी डाल दूँगा पकते टाइम।
और पकने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मेरा मटर पुलाव बन के तैयार हो गया राइस कुकर में। और देखिए कितना अच्छा एक एक राइस है, देखिए एक एक राइस अलग अलग है अच्छे से, और मटर भी और एक खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। और इसमें ये देखिए काजू भी दिख के आ रहा है। अब इसको सर्व करेंगे, ठीक है। सर्व करने के लिए इसे खुला खुला सर्व करेंगे। ये देखिए है ना एक एक राइस अलग। चलो अब इसको सर्व करते हैं। आ रहा है ना अच्छा सा पूरा खुला खुला, देखिए ऐसे खुला खुला सर्व करेंगे। ये काजू जो इसका था एक तो लगा देंगे ऊपर से। ये मेरा मटर पुलाव बनके तैयार हो गया। तो आप भी जाइए मटर पुलाव बनाइए और मुझे बताइए कैसा बना। पर जाने से पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल बटन को दबाना है, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ये मटर पुलाव किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं, कोई भी सब्जी के साथ खा सकते हैं, दाल तड़का के साथ खा सकते हैं, दाल फ्राई के साथ खा सकते हैं, राजमा के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जरूर बनाइएगा इसे, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं मिलूंगा एक और शानदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। खुश रहिए, सबको खुश रखिए, खाते रहिए, खिलाते रहिए।